आजकल बहुत सारी एप्लीकेशंस में optimization algorithm का यूज़ होता है एक्चुअली, और optimization algorithm ये नॉर्मल optimization algorithm नहीं है जो कि मैथमेटिक्स में डिफाइन किए जाते हैं। ये Randomized algorithm है जो जिन जो कि स्पेशलाइज्ड कंप्यूटर प्रोग्राम है जिनको आप optimization प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए लगा सकते हैं। ऐसे कई सारे इंपॉर्टेंट एल्गोरिथम हैं, लोग इसमें रिसर्च भी कर रहे हैं, चेंजेस करके इनके नए वेरिएंट भी बना रहे हैं, लेकिन बहुत कम लोगों को ही इनके बारे में सही नॉलेज है। बहुत सारे इंटरनेट पे पड़े हुए वीडियो भी गलत नॉलेज दे रहे हैं। तो मैं ये कोशिश करूँगा ताकि मैं ये कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग differential evolution algorithm के बारे में समझें और इसके वेरिएंट्स क्रिएट कर सकें, एप्लीकेशंस में लगा सकें। तो मैं ये आज डी के बारे में डिस्कस करूँगा जिसका नाम है differential evolution algorithm. तो जो भी Randomized algorithm है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यह है कि वो सारे के सारे जो Randomized algorithm जो optimization प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज़ होते हैं वो क्या कैसे बनाए गए हैं, वो किसी पर्टिकुलर नेचुरल फिनोमेना को इम्प्लीमेंट करके बनाए गए हैं। ठीक है, तो जो नेचुरल फिनोमेना है जिसके बेसिस पे ये बने हैं उसी के अकॉर्डिंग इनका नाम दिया जाता है। तो जैसे differential evolution algorithm ये एवोल्यूशनरी प्रोसेस को मैप करता है, इसलिए इसका नाम evolutionary algorithm है। ठीक है, एवोल्यूशनरी प्रोसेस क्या है? एवोल्यूशनरी प्रोसेस का मतलब यह है कि स्पेसीज कैसे इवॉल्व होती हैं, वो एक प्रोसेस है। तो डार्विन, चार्ल्स डार्विन नाम का एक साइंटिस्ट था, उसने बताया था कि प्रोसेस जो स्पेसी हैं वो इवॉल्व होती हैं और एवोल्यूशन के लिए वो तीन चीज़ें करती हैं। पहला सिलेक्शन, फिर क्रॉसओवर एंड फिर म्यूटेशन। ये तीन चीज़ें यूज होती हैं। तो उसी तरह से हम कंप्यूटर का प्रोग्राम बनाएँगे जिसमें कि हम ये तीनों ऑपरेटर इंप्लीमेंट करेंगे, सिलेक्शन, क्रॉसओवर एंड म्यूटेशन। ठीक है, पर डीई एल्गोरिथम जो है, डीई एल्गोरिथम ही एक अकेला evolutionary algorithm नहीं है, ऐसे कई सारे evolutionary algorithm है, इनमें थोड़ा बहुत डिफरेंस है। कुछ में कम ऑपरेटर लगाए गए हैं, कुछ में ज़्यादा, कुछ में ऑपरेटर बराबर लगाए गए हैं लेकिन ऑपरेटर का ऑर्डर अलग है। तो डीई में जो ऑपरेटर लगाए गए हैं वो तीन हैं, सिलेक्शन, क्रॉसओवर एंड म्यूटेशन। पर जो ऑर्डर है इनका लगाने का वो म्यूटेशन है पहले, फिर क्रॉसओवर है, फिर सिलेक्शन है। तो डी और जी ए जेनेटिक एल्गोरिथम और differential evolution algorithm दोनों ही evolutionary algorithm है। ठीक है, पर इन दोनों में अंतर क्या है? डीई जो है वो मिनिमाइजेशन प्रोसेस ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व करने के काम आता है, जीए मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के काम आता है।
और जीए में जो ऑर्डर है प्रोग्राम बनाने का, उसमें सबसे पहले सिलेक्शन यूज़ करते हैं, फिर क्रॉसओवर, फिर म्यूटेशन। लेकिन डीई में ये ऑर्डर उल्टा है, पहले हम म्यूटेशन यूज़ करेंगे, फिर क्रॉसओवर एंड then selection. तो ये हमें याद रखना होगा। तो तीसरी चीज़ जो है ना, वो एक इनकोडिंग पे डिपेंड करती है। तो जनरली डीई के जो वेरिएंट है, जो डीई बना होता है वो हमारा रियल पैरामीटर इनकोडिंग का, तो ये रियल वैल्यूड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के काम आता है। तो जो रियल वैल्यूड इनपुट होती हैं, अगर हम रियल वैल्यूज यूज़ कर रहे हैं इनपुट के लिए, तो हम उसे रियल पैरामीटर इनकोडिंग कहते हैं। इनकोडिंग मतलब हम अपने सॉल्यूशंस को कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। डी कैसे काम करता है, तो ये जो है डी में क्या होता है, एक प्रोसेस कई बार रिपीट की जाती है, ठीक है। तो वो प्रोसेस है कौन सी और उस प्रोसेस में क्या क्या यूज़ करते हैं। तो डी में जो प्रोसेस है उसमें तीन ऑपरेटर लगाते हैं, एक लगाते हैं म्यूटेशन, फिर क्रॉसओवर एंड फिर सिलेक्शन, ठीक है। तो ये जो जब तीनों जो मेथड है, म्यूटेशन, क्रॉसओवर एंड सिलेक्शन, जब हम लगाते हैं तो हमारा पेरेंट पॉपुलेशन जो है ना, वो ऑफ स्प्रिंग पॉपुलेशन में बदल जाता है। अच्छा, ये बताना मैं भूल गया कि पेरेंट पॉपुलेशन क्या है। तो जनरली क्या होता है कि जब हम optimization algorithm लगाते हैं तो हम एक सॉल्यूशन लेते हैं और उसको अपडेट करते हैं। जैसे मान लो x is equal to one हमने लिया, तो हम उसमें कुछ प्रोसेसिंग लगाएंगे तो x is equal to two generate करेंगे। तो ऐसे एल्गोरिथम को हम point to point based algorithm बोलते हैं। लेकिन कुछ एल्गोरिथम ऐसे हैं उसमें हम क्या करते हैं, मल्टीपल पॉइंट्स से स्टार्ट करते हैं, तो मल्टीपल पॉइंट्स मिलके हमारा बनाते हैं पॉपुलेशन। पेरेंट पॉपुलेशन का मतलब कि हम कई सारे पॉइंट रैंडमली इनिशियलाइज करेंगे सर्च स्पेस से, सर्च स्पेस के बारे में बताएंगे आपको, और फिर कौन कौन से ऑपरेटर लगेंगे, फिर उसमें लगेगा म्यूटेशन, फिर लगेगा क्रॉसओवर, फिर लगेगा सिलेक्शन, तो फिर हमारी ऑफ स्प्रिंग पॉपुलेशन जनरेट हो जाएगी। अच्छा, ये कितनी बार चलाएंगे? तो जनरली प्रोग्रामर इसको फिक्स करता है कि इसे कितनी बार चलाना है, प्रॉब्लम की कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से हम इसको वेरी कर सकते हैं। तो अगर हम यही पूरी की पूरी प्रोसेस सौ बार अगर रन कर रहे हैं तो एन सौ बार हो जाएगा। ये प्रोग्राम को चलाने का तरीका है। अब आगे देखते हैं, देखिए एक एग्जाम्पल प्रॉब्लम लेते हैं कि हम इसको डी को कैसे लगा सकते हैं। तो बहुत सिंपल प्रॉब्लम है, दो वेरिएबल की प्रॉब्लम है। एक चीज़ और समझनी पड़ेगी हमें कि जो हम प्रॉब्लम लगाते हैं, मैंने आपको बताया कि डी जो है ना वो हम प्रॉब्लम को सॉल्व, optimization प्रॉब्लम को सॉल्व करने के काम करते हैं, लगाते हैं, ठीक है। पर optimization प्रॉब्लम किस तरह की होती है इनके बारे में भी बहुत आपको डिटेल स्टडी करनी पड़ेगी। लेकिन मैं अभी आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। कुछ प्रॉब्लम ऐसी होती हैं जो कंटिन्यूस optimization प्रॉब्लम्स होती हैं, कुछ होती हैं डिस्क्रीट optimization प्रॉब्लम, कुछ होती है रियल वैल्यूड प्रॉब्लम। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक्स वन एक्स टू जो ये फंक्शन है ये एक्स वन एक्स टू से मिलकर बना हुआ है, ठीक है।
और x1 x2 जो है ना वो इनकी वैल्यू जीरो से दस के बीच में है, तो हम कंटिन्यूअस में कोई भी वैल्यू ले सकते हैं, ठीक है। तो रियल पैरामीटर एनकोडिंग हम यहाँ पे यूज़ करेंगे क्योंकि ये पूरा रियल स्पेस है। रियल स्पेस को कवर करने के लिए हम डीई में रियल पैरामीटर एनकोडिंग यूज़ करेंगे। हम क्या करेंगे, नॉर्मली करते क्या है, एनकोडिंग का मतलब क्या होता है कि हम ये डिफाइन करते हैं कि सॉल्यूशन कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अगर हम रियल सॉल्यूशन रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो how many solution में भी देयर इस सर्च स्पेस में, मतलब x1 की वैल्यू जीरो से टेन के बीच में कुछ भी हो सकती है, x2 की वैल्यू भी जीरो से टेन के बीच में कुछ हो सकती है। तो कोई भी सॉल्यूशन वैलिड है जो रियल मतलब रियल वैल्यूज से रिप्रेजेंट किया गया है, जैसे 1.1, 1.1 दोनों x1 की वैल्यू भी रेंज में है, x2 की वैल्यू भी रेंज में है, तो ये हमारा एक पेरेंट सॉल्यूशन हो सकता है, पेरेंट पेरेंट पॉपुलेशन को बिलोंग कर सकता है। तो ऐसे ही हम क्या करते हैं, रैंडमली पूरा सर्च स्पेस, सर्च स्पेस मतलब जो भी हमारा डोमेन है, इनपुट डोमेन, उसमें हम x1 x2 के कई सारे x1 x2 के कॉम्बिनेशन को सेलेक्ट करते हैं जो कि हमारे पॉइंट बनाते हैं। अब हम कितने पॉइंट सेलेक्ट करें <clears throat> किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए, फिर ये कॉम्प्लेक्सिटी पे डिपेंड करता है। तो नॉर्मल प्रॉब्लम्स में हम 40 और और कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम में 100 सॉल्यूशन ले सकते हैं। और यहाँ पर सॉल्यूशन क्या होगा, सॉल्यूशन जो होगा वो x1 x2 का कॉम्बिनेशन होगा। दूसरी चीज़ ये भी है कि जो फंक्शन होता है, जो हमारे पास जो मल्टी वेरिएबल फंक्शन होते हैं, हम जनरली उसमें मल्टी वेरिएबल नहीं बोलते हैं, हम उसमें डायमेंशन बोलते हैं, डायमेंशन ऑफ द फंक्शन. तो डायमेंशन ऑफ द फंक्शन का मतलब होता है कि हमारे जो फंक्शन है वो कितने वेरिएबल से मिलकर बना है। तो ये फंक्शन हमारा जो बना है ये टू वेरिएबल फंक्शन है, तो इसकी डायमेंशन कितनी होगी, टू होगी, ठीक है। तो रियल पैरामीटर वर्जन में हम क्या करते हैं, कैसे कुछ सॉल्यूशन सेलेक्ट करेंगे और वो सीधे सीधे हम रियल वैल्यू डाल देंगे उसकी। देखिए अब सवाल यह है कि पहला स्टेप मैंने आपको बताया था, पहला स्टेप मैंने आपको बताया था कि डी में सबसे पहला स्टेप ये है कि आपको पेरेंट पॉपुलेशन क्रिएट करनी है। तो पेरेंट पॉपुलेशन क्रिएट करने के लिए आप क्या करेंगे कि अगर फंक्शन है और उसकी डायमेंशन डी है, डी मतलब उसमें वो डी वेरिएबल का फंक्शन है, ठीक है। तो पहले हमें पॉपुलेशन का साइज डिसाइड करना पड़ेगा। तो मिनिमम अगर हम 10 ले रहे हैं, वैसे मिनिमम जो साइज होता है वो जनरली प्रॉब्लम्स में वो 40 या 100 होता है। और हर सॉल्यूशन को हम किस फॉर्म में प्रेजेंट करेंगे, क्योंकि डी डायमेंशन का सॉल्यूशन है, डी डायमेंशन का फंक्शन है, तो पॉइंट जो होगा उसमें कितने वेरिएबल होंगे, डी वेरिएबल होंगे, ठीक है।
चूँकि हम पॉपुलेशन जनरेट कर रहे हैं तो एक सॉल्यूशन को हम आईएथ सॉल्यूशन बोलेंगे, ठीक है। तो हम जनरल रिप्रेजेंटेशन जो सॉल्यूशन का करेंगे वो एक्स आई जी, जी मतलब जनरेशन, जनरेशन मतलब पहले हमको सॉल्यूशन इनिशियलाइज करेंगे, फिर म्यूटेशन क्रॉस क्रॉस ओवर और सिलेक्शन लगाएँगे, तो फिर वो सेकंड जनरेशन के सॉल्यूशन को जनरेट करेगा। ऐसे हम आगे करते चले जाएँगे, देखते हैं। अब म्यूटेशन क्रॉसओवर का क्या मतलब है, मतलब म्यूटेशन क्रॉसओवर डी में क्या काम करता है और हमारा सिलेक्शन क्या काम करता है। तो जनरली क्या होता है, शुरू में म्यूटेशन और क्रॉसओवर दोनों का काम ये होता है कि डाइवर्सिटी प्रोवाइड करना, ठीक है। ये दोनों एक्सप्लॉयटेशन और एक्सप्लोरेशन के काम आते हैं। एक्सप्लॉयटेशन एक्सप्लोरेशन का मतलब क्या है, ये ये क्या करते हैं, ब्लाइंडली पूरे सर्च स्पेस में नए सॉल्यूशन सर्च करने की कोशिश करते हैं कि जो पहले से बेटर हो, ठीक है, और सिलेक्शन उनको पिक कर लेता है। This is how the things are happening. अब ये है कि आप जब आप फॉर्मूले लगा रहे हो, जो फॉर्मूले अभी आप डिस्कस करेंगे, कुछ फॉर्मूले हम लगाएँगे, तो फॉर्मूले लगा, मैथमेटिकल फॉर्मूले लगाने पे हो सकता है कि आप जो नई वैल्यूज जनरेट हो वो लिमिट से बाहर चली जाए, बाउंड्री से बाहर चली जाए, तो हम क्या करते हैं, क्लैंपिंग करते हैं। क्लैंपिंग करके हम वो उसको बाउंड्री में लेके आते हैं। जैसे कि नई पोजीशन अगर मैक्सिमम वैल्यू से ज़्यादा है तो हम उसे क्लैंप कर देंगे, मैक्सिमम वैल्यू के बराबर बना देंगे। इसी तरह से अगर वो मिनिमम वैल्यू से कम है तो हम उसे मिनिमम बना देंगे। अच्छा, होता कैसे है, म्यूटेशन कैसे इंप्लीमेंट करते हैं? तो म्यूटेशन इंप्लीमेंट करने का तरीका ये है कि जो हमारे पेरेंट सॉल्यूशंस हैं, तो जिसका, जिसके अगेंस्ट हमें म्यूटेशन करना है, जैसे एक्स आई जी, एक्स आई जी वो सॉल्यूशन है जो जिसके अगेंस्ट, जिसके लिए हमें म्यूटेटेड चाइल्ड जनरेट करना है, तो हम एक्स आई जी को तो ब्लॉक कर देंगे और जो रिमेनिंग पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन मतलब रिमेनिंग सॉल्यूशन में से तीन सॉल्यूशन को इकट्ठा उठा लेंगे, तीन रैंडम सॉल्यूशन को उठा लेंगे, ठीक है। और फिर हम क्या करेंगे, तीन सॉल्यूशन उठा के हम एक, एक सॉल्यूशन में दो का वेटेड डिफरेंस ऐड कर देंगे इस तरह से, तो ये म्यूटेटेड, म्यूटेटेड सॉल्यूशन बन जाएगा V I G plus one. Generally ये जो म्यूटेशन फैक्ट, ये म्यूटेटेड कांस्टेंट, म्यूटेशन कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू जीरो से दो के बीच में होती है, और जो हमारा जो म्यूटेटेड सॉल्यूशन निकल के आया है उसे हम डोनर वेक्टर बोलते हैं, ठीक है। ये मेथड है, ये अभी। फिर उसके बाद हम क्रॉसओवर लगाते हैं। तो क्रॉसओवर क्या करता है, जो हमारा शुरू का सॉल्यूशन था, ठीक है, शुरू का मतलब पेरेंट सॉल्यूशन था, और जो हमारा म्यूटेटेड सॉल्यूशन है, उन दोनों के एलिमेंट्स को कंबाइन करके जनरेट होता है। तो ये क्या है, तो crossover incorporate successful solution from the previous generation. तो ये दोनों को मिक्स करके सॉल्यूशन बनाते हैं।
तो ये कैसे, इसे हम ट्रायल वेक्टर बोलते हैं, ठीक है। ये कैसे बनता है, ये टारगेट वेक्टर मतलब जो पेरेंट पॉपुलेशन का सॉल्यूशन है और जो हमारा डोनर वेक्टर है, इन दोनों के एलिमेंट्स को मर्ज करने से बनता है। वो मर्जिंग किस बेसिस पे होती है, वो क्रॉसओवर प्रोबेबिलिटी पे बेसिस होती है। ये इक्वेशन हम देखेंगे कैसे हम करेंगे। ये क्रॉसओवर है कि हम कई सारे क्रॉसओवर हो सकते हैं, अभी हम जो नॉर्मल एक सिंपल क्रॉसओवर की बात करेंगे, ठीक है, कि उसमें क्रॉसओवर में हम कैसे ट्रायल वेक्टर को जनरेट करेंगे। ट्रायल वेक्टर मतलब वो सॉल्यूशन जो क्रॉसओवर के बाद जनरेट होगा। तो पहले हम ये मान के चल रहे हैं हमारे पास एक पेरेंट सॉल्यूशन है जिसे हम टारगेट वेक्टर बोल रहे हैं, और डोनर वेक्टर है जो हमने जनरेट कर लिया है। तो आप देखिए क्या होगा, हम क्या करेंगे, एक क्रॉसओवर प्रोबेबिलिटी जनरेट करेंगे। ये एक नंबर होता है जो जीरो से वन के बीच में होता है। तो मान लो हमने पॉइंट फाइव ले लिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हर बिट पे, क्योंकि ये एक वेक्टर है तो डिजिट होंगी, डी डायमेंशन का वेक्टर है तो डी डी वैल्यूज होंगी। तो हर हर वैल्यू पे हम क्या करेंगे, ये कंडीशन चेक करेंगे, एक रैंडम वैल्यू जनरेट करेंगे और उसको सी आर से कंपेयर कराएँगे, और एक आई रैंडम वैल्यू जनरेट करेंगे। आई रैंडम का मतलब क्या होगा, ये आई रैंडम जो वैल्यू है वो डायमेंशन से रिलेटेड है। तो डिपेंडिंग ऑन द कंडीशन हम नया सॉल्यूशन जनरेट करेंगे। ये देखो, ये बी जे आई जी होगा इफ रैंडम की value less than C R है, मतलब सी आर से वैल्यू अगर कम आएगी तो बी आई जी हो, बी जे आई जी होगा, और अगर ज़्यादा आएगी रैंडम की वैल्यू सी आर से तो हम पेरेंट में से उठाएँगे, अगर कम आएगी तो हम डोनर वेक्टर में से उठाएँगे। लेकिन एक कंडीशन, ये कंडीशन क्यों लगाई जाती है, J is equal to I rand, ये कंडीशन इसलिए लगाई जाती है ताकि एटलीस्ट एक वैल्यू हमारी डोनर वेक्टर में से आए, ठीक है, ताकि हमारी वैल्यू पेरेंट के सेम समान ना हो जाए। इस तरह से हम क्रॉसओवर लगाते हैं। ये प्रोसेस है, इनके प्रोसेस के पीछे, बनाने के पीछे बहुत आइडिया रहा है, तो वो आप ध्यान से देखें। उसके बाद हम सिलेक्शन लगाते हैं। तो सिलेक्शन किसके बीच में होगा, अब पहले आपने आपका जो टारगेट वेक्टर मतलब जो आपका पेरेंट सॉल्यूशन था और जो अब अभी आपने ट्रायल वेक्टर बना लिया है, ठीक है, वो दोनों में उनकी फिटनेस को कंपेयर करेंगे। फिटनेस ये देखो आप कंपेयर कर रहे हैं, तो मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम है, तो अगर नया सॉल्यूशन पहले वाले से उसकी फिटनेस कम है तो हम उसको चूज कर लेंगे, वो नया सॉल्यूशन बन जाएगा, अदरवाइज पेरेंट सॉल्यूशन ही रहेगा। तो इस तरह से हम ये प्रोसेस कई बार रिपीट करते हैं जब तक कि हमारा, हमें बेस्ट सॉल्यूशन मिल नहीं जाता।
इसमें एक चीज़ और है, कोई नहीं जानता कि बेस्ट सॉल्यूशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। जनरली जब हम Randomized algorithm लगाते हैं तो बहुत सारे वीडियोस में ये बोला गया है कि ग्लोबल ऑप्टिमल सॉल्यूशन पकड़ना है, ग्लोबल ऑप्टिमल सॉल्यूशन पकड़ना है, लेकिन ये इनका काम ग्लोबल ऑप्टिमल सॉल्यूशन पकड़ना नहीं होता है। हालाँकि हम डिजाइन करते हैं, लेकिन ये आपको क्या करेंगे, ये अच्छा सॉल्यूशन दे, देंगे जो कि near to global optimal solution हो। तो ये इनकी ब्यूटी है। बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं global optimal solution, local optimal solution, उनको आइडिया ही नहीं है कि ग्लोबल और लोकल क्या है। अब देखिए हम प्रोग्राम कैसे क्रिएट करेंगे। तो हमें मान लो हमें एक प्रोग्राम क्रिएट करना है तो हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम प्रोग्राम क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे, एक पेरेंट पॉपुलेशन बनाएँगे। पेरेंट पॉपुलेशन हम कैसे बनाएँगे, तो हम क्या करेंगे, कुछ नंबर सॉल्यूशन की फिक्स कर देंगे, ठीक है, कुछ solution number of solutions fix कर देंगे और उसे हम जो हमारी जो गिवन बाउंड्रीज हैं उनके बीच में जनरेट कर लेंगे। तो हमारे यहाँ जो हम मैं एक सैंपल प्रॉब्लम लूँगा उसमें पाँच सॉल्यूशन जनरेट करूँगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास सॉल्यूशन, सबसे पहले हम क्या करेंगे, पेरेंट पॉपुलेशन जनरेट करेंगे, उसमें पाँच रैंडम सॉल्यूशन जनरेट करेंगे। तो ये जो सॉल्यूशन होंगे इसे हम टारगेट टारगेटेड वेक्टर बोलेंगे, जो मतलब पेरेंट वेक्टर। तो हमने देखा था कि वो फंक्शन जो हमने लिया था उसमें x1 और x2 थे, दोनों की वैल्यू जीरो से दस के बीच में थी, है ना। तो हम क्या कर सकते हैं, हम पाँच सॉल्यूशन जनरेट कर सकते हैं। पाँच सॉल्यूशन रैंडमली जनरेट करेंगे तो वन वन आ गया एक, जैसे टू टू आ गया, ये थ्री नंबर का फोर फोर आ गया, फिर फाइव फाइव आ गया, सिक्स फोर आ गया, तो ये सब उसी बाउंड्री में। अच्छा, जनरेट तो कोई भी रियल वैल्यू कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर इंटीजर वैल्यू इसलिए ली है ताकि हमारा इजीली हम कैलकुलेशन कर सकें, ठीक है। तो हम बस हम समझा रहे हैं। तो हमने यहाँ पे क्या किया, पाँच वेक्टर जनरेट किए हैं, one one two two four four six five five six four. तो ये पेरेंट वेक्टर हो गए। अब इस पेरेंट वेक्टर में हम पेरेंट वेक्टर से डोनर वेक्टर बनाएँगे। तो हर सॉल्यूशन के लिए जैसे ये वन कॉमा वन है, इस वन कॉमा वन को छिपा लेंगे और जो रिमेनिंग पॉपुलेशन है उसमें से तीन सॉल्यूशन उठा लेंगे कोई भी। तो आप देख रहे हो ये दो कॉमा दो, चार कॉमा चार और छः कॉमा चार उठा लिए इसने। तो टू कॉमा टू में वेटेड डिफरेंस ऐड करके हम नया डोनर वेक्टर बना लेंगे, ठीक है। अच्छा, अब दूसरे के लिए भी ऐसे ही करेंगे, इस बार टू कॉमा टू छिपा लेंगे, ठीक है। टू कॉमा टू छुपा लेंगे तो कौन कौन से सेलेक्ट कर सकते हैं, वन थ्री फाइव। तो वन थ्री क्या है, वन है वन वन, थ्री का मतलब फोर फोर और फाइव का मतलब फाइव फाइव। फिर वेटेड डिफरेंस निकालो तो कुछ आ जाएगा। ऐसी सब के लिए हम निकाल लेंगे, ठीक है। तो देखो ये तो इस तरह से हम डोनर वेक्टर निकाल लेंगे सबके लिए।
अब डोनर वेक्टर निकालने के बाद फिर आपको निकालना है क्रॉस ओवर करना है, ठीक है। तो क्रॉस ओवर करने के लिए हम क्या करेंगे, क्योंकि आपका जो जो फ़ंक्शन है वो दो डायमेंशन का है, तो हम दो वैल्यू सी आर की जनरेट करेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था क्रॉस ओवर प्रोबेबिलिटी ज़ीरो से वन के बीच में कुछ भी हो सकती है। तो हमने क्या किया, पॉइंट फोर और पॉइंट एट ले लिया, ठीक है। ये हमने या प्रोग्रामर ने डिफाइन कर दी, ये फिक्स है, ठीक है। और आई मैं कह रहा हूँ आई रैंडम क्या है, ये डायमेंशन है, क्योंकि दो ही डायमेंशन है, वन और टू, ठीक है। नहीं, टू मैक्सिमम डायमेंशन दो हो सकती है, तो आई रैंड की वैल्यू वन और टू हो सकती है। अब हम क्या करेंगे, हम चेक चेक करेंगे कि क्या वैल्यू होंगी। देखो ये वन कॉमा वन, ये हमारा शुरू का पोजीशन वेक्टर था, जो हमने mutation vector point four comma two निकाला, ठीक है। और जो हमारी रैंडम वैल्यूज हैं वो हमारी है पॉइंट थ्री और पॉइंट एट, ठीक। अब हम क्या करेंगे, अब हम कंडीशन चेक करेंगे कि जो हमने प्रोबेबिलिटी निकाली, अब हम क्या करेंगे, नई रैंडम वैल्यू जनरेट करेंगे। तो रैंडम वैल्यू जो हमारी जनरेट हुई है वो पॉइंट थ्री और पॉइंट एट है, ठीक है। तो आप देख रहे हो ये पॉइंट थ्री पॉइंट फोर से कम है, पॉइंट थ्री आपकी पॉइंट फोर से कम है, तो जब ये वैल्यू कम होगी, पॉइंट थ्री पॉइंट फोर से कम है, तो ये जो बिट उठ के आएगी वो ये कंडीशन हमें चेक करनी पड़ेगी। तो पॉइंट थ्री अगर पॉइंट फोर से कम है तो क्या आएगा, ये पॉइंट थ्री पॉइंट फोर से कम है, इसमें पॉइंट एट पॉइंट एट बराबर है, है ना। तो कैसे कैसे आएगी, तो वो कंडीशन देख के हम जनरेट कर लेंगे। तो पॉइंट थ्री इसमें वैल्यू कम दिख रही है, तो आप देख रहे हो ये वैल्यू म्यूटेशन वेक्टर से आ रही है, और दूसरी वैल्यू कहाँ से आ रही है, दूसरी वैल्यू भी म्यूटेशन वेक्टर से आ रही है। तो ऐसे उठाई, अब देखो इसमें probability point eight point eight है, ठीक है। तो पॉइंट एट है तो ये दो और जीरो, तो जब प्रोबेबिलिटी क्रॉसओवर प्रोबेबिलिटी से ज़्यादा है तो सॉल्यूशन इसमें से उठ के आता है, तो टू उठ के आया। लेकिन अगला सॉल्यूशन हमेशा जो है ना इसमें से उठ के आएगा, तो टू वन हो जाएगा। ऐसे हम आगे जो हमारी क्रॉसओवर को रिपीट करते रहेंगे। फिर हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, अब हमें चेक करना है कि हमारी नई पॉपुलेशन क्या बनेगी। तो भैया जो पोजीशन वेक्टर ये मतलब पेरेंट वेक्टर ये थे, और जो आपने नए बनाए ट्रायल वेक्टर वो ये हैं। अब आप इनकी फिटनेस निकालोगे। फिटनेस किस बेसिस पे निकालोगे, फिटनेस फंक्शन के बेसिस पे। तो फिटनेस फंक्शन क्या था, वो x one square plus x two square. तो x one square plus x two square ये हो गया दो, ये ट्वेंटी, तो जिसकी फिटनेस कम होगी वो सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे वन कॉमा वन ये आ गया, इसी तरह से और दूसरे में सेलेक्ट करते रहेंगे तो ये हमारी नई पॉपुलेशन आ जाएगी। तो आप देख रहे हो ऑटोमेटिकली ये सॉल्यूशन इन्होंने बताया कि यहाँ पर सॉल्यूशन हो सकता है आपका ऑप्टिमल। ऐसे ही प्रोसेस को आगे बढ़ाते रहेंगे जब तक कि हमारी नंबर ऑफ इटरेशंस जो डिफाइन करी है प्रोग्रामर ने वो ख़त्म ना हो जाए।
उसके बाद जो हमारा बेस्ट रिज़ल्ट आएगा उसे स्टोर कर लेंगे। यही हमारा differential evolution algorithm है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि लोग इसमें रिसर्च कैसे कर रहे हैं। रिसर्च करने के लिए लोग म्यूटेशन स्ट्रेटजी चेंज कर देते हैं, सिलेक्शन क्राइटेरिया चेंज कर देते हैं, और ये कई एप्लीकेशन में लग सकता है। इसमें प्रोग्रामिंग बहुत आसान है, मैटलैब में आराम से कर सकते हैं। जिस किसी को प्रॉब्लम है वो बता सकता है। तो अगर मैं, अगर अच्छा लगेगा आपको तो मैटलैब का, मैटलैब में प्रोग्राम का मैं एक सिंपल सा हिंदी में वीडियो बना दूँगा, अगर आपको हिंदी में अच्छा लग रहा है तो। इसकी स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है? बहुत इजी है इम्प्लीमेंट के लिए, ठीक है, वो बहुत फास्ट है, ये तो स्ट्रेंथ है, लेकिन इसमें सेवरल म्यूटेशन स्ट्रेटजीज अवेलेबल है, तो आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि कौन सा लगाएँ कौन सा नहीं लगाएँ। इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो ख़त्म करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए।